एक क्वेरीज इस चीज़ को लेकर आती है मेरे पास अक्सर कि प्रेगनेंसी के दौरान जब निचले हिस्से में भारीपन हो, नाभि के नीचे में, तो क्या-क्या मतलब कि समझ आता है कि क्या ये बॉय का कनेक्शन है या फिर गर्ल का कनेक्शन है। निचले हिस्से में भारीपन हम सबसे ज़्यादा तब महसूस करते हैं जब हमारी प्रेगनेंसी का छठा महीना से ऊपर जा रहा होगा, यानी कि सातवें, आठवें और नौवें महीने के अंदर महसूस करने के बाद जो चीज़ें होती है हमें कुछ भी अच्छा नहीं लगता है। लेकिन हाँ, इसके ऊपर एक सीक्रेट ज़रूर है जो ओल्ड वाइफ्स बहुत फेमस तरीके से बताती है, जिसको मैं इस वीडियो के अंदर पूरा क्लियरली बताने वाली हूँ, जिससे मैं अपने और मेरी सब्सक्राइबर के दोनों के एक्सपीरियंस को मैं शेयर करूँगी कि कितने पॉइंट तक ये चीज़ें सही होती है और हमने किस हिसाब से कोरिलेट किया था अपनी प्रेगनेंसी के अंदर कि डिलीवरी से पहले ही हमें पता चल चुका था कि होने वाला बच्चा baby boy है। तो चलिए कंप्लीट जानकारी के लिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वेलकम, मेरा नाम है श्वेता और आप देख रहे हैं प्राइम मॉम ब्लॉग। पहली बार अगर आए हैं चैनल, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यहाँ पे गाइज हम इन चीज़ों के ऊपर हाईलाइट करेंगे, बात करेंगे, चर्चा करेंगे कि एक भारीपन होता है वो क्यों होता है और क्या होता है, उसका रीज़न क्या होता है। सबसे बड़ा कारण निचले हिस्से में भारीपन उन्हीं महिलाओं को होता है जिनका बहुत आसानी से जो पेट है वो अंडाकार शेप में ज़्यादा दिखता है। जिन महिलाओं का पेट राउंड शेप में होता है, बिल्कुल गोल मटके जैसा दिखता है, उनके निचले हिस्से में भारीपन होती है लेकिन कम होती है। लेकिन जिनका पेट अंडाकार में दिखता है, जैसे कि मैंने एक्सपीरियंस किया था, मेरा पेट बिल्कुल तस्वीर को देखकर समझ सकते हैं बिल्कुल अंडाकार शेप में था, तो इस हिसाब से मुझे ज़्यादा भारीपन महसूस होना, दर्द होना, ये इसलिए क्योंकि बच्चे का वज़न डायरेक्टली आपके नाभि के हिस्सों पे पड़ जाता है। नाभि में भी बहुत सारे बदलाव आते हैं, जैसे कि कह सकते हैं कि नाभि बटन का बाहर आना या नाभि पे एक काली लाइनें बननी होती है। जब भी बच्चा जो होता है वो ज़्यादा नीचे होता है, नाभि के पास होता है, तो वो हलचल करता है, नाभि के ऊपर वाले हिस्से पे उसके पैर रहते हैं। क्यों? क्योंकि इस दौरान लास्ट समय होता है प्रेगनेंसी का, इसमें बच्चे का सर नीचे जा पहुंचता होता है। अब ओल्ड वाइफ्स ये बातों को कहती है कि अगर जिन महिलाओं में बच्चों का सर पहले नीचे जाता है वो बॉय होता है, और जो हलचल होती है वो नाभि के ऊपर एक्सपीरियंस होना, ये भी चीज़ें बताती है कि बच्चे ने सर नीचे कर लिया है। अब बॉय का एक और संकेत माना जाए कि आपको ओल्ड वाइफ्स भी बताती हैं कि आपको अगर भारीपन लगे, ज़्यादा जल्दी जल्दी यूरिन जाना पड़े, हर 10 से 15 मिनट या 20 मिनट पे आप जा रही हैं और आप पूरी तरीके से कह सकते हैं कि वो परेशान हो चुकी हैं इस चीज़ को लेकर कि मुझे बार-बार जो है वो जाना पड़ रहा है यूरिन, तो ये सब कुछ एक नॉर्मल प्रेगनेंसी के सिम्टम्स में आता है। ज़रूरी नहीं है कि बॉय के समय ही हम इस चीज़ को एक्सपीरियंस करते हैं, क्योंकि मैंने कंफर्म इन चीज़ों को एक्सपीरियंस किया था, मुझे बॉय हुआ है, एक ही प्रेगनेंसी है तो मेरी मैं बहुत ज़्यादा डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रही हूँ यहाँ, लेकिन मेरे कुछ सब्सक्राइबर ने ये चीज़ें बताई कि जैसे लक्षण, जैसे नाभि के नीचे भारीपन रहना, दर्द रहना उनको बॉय के समय था, सेम सिचुएशन उनको गर्ल के समय में भी थी। तो इस तरह की चीज़ें जो है वो होते रहती है, लेकिन डायरेक्टली हम गर्ल या बॉय से कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। ये जो है बायोलॉजिकल चेंजेज है और ये एक प्रेगनेंसी की जर्नी होती है जिसमें हम इन चीज़ों को समझते हैं और एक्सपीरियंस करते हैं। गाइज, ये चैनल और ये वीडियो जेंडर प्रेडिक्शन को बिल्कुल भी बढ़ावा नहीं दे रहा है। क्या फैक्ट है, क्या मिथ है, वो बातें मैंने आप तक यहाँ पहुँचाई। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.